बहुत बहुत धन्यबाद बहुत शुक्रिया मैं मानने हैं मुख्यमंत्री तेलंगना के चंदशिकर राओ जी का बहुत बहुत अभार ब्यक्त करता हूं कि उन्हों ने हमें हम बुला के घर पे मान सम्मान दिया इज़त दी हम आदिम पार्टी के नैशनल कन्वेनर और दिली के मुख्यमंत्री अर्विन जी और मारे राजसवा के दो सांसत संजे सिंग जी और रागब चड़ा जी जैसा के क्राव साब ने अर्विन केजरिवाल साब ने बताई दिया कि देश के लोकतंतर को बचाने की लड़ाई हम लड़ रहे हैं LG जो है वो selected है और दिल्ली की government elected है तो democracy में elected जो लोग है वो फैसले लेते हैं ना कि selected तो दिल्ली का तो पहले से ही ये कर रहे हैं पूर्ण राजय का दर्जा नहीं है लेकिन full states को भी तंग किया जा रहा है हमने पंजाब में 92 seats जीती out of 117 इतना बड़ा mandate है हम हमें budget session बलाना था मार्च में हमें गवर्णर ने मना गर दिया मैं प्रमिशन ही दूँगा budget session की तो हम कहां जाए तो budget session के बिना स्टेट कैसे चलेगी तो हम सुप्रीम कोट गए सुप्रीम कोट से जीफ जसे साब ने order दिया कि जी budget session होने दो और उसके बाद एक और जो बात हुई कि जी जो council of minister द्वारा लिखा जाता है प्राक्तियां government की कि हमने यह कहीं वो कहता उसमें मैं my government नहीं कहूँगा हमने का जी आप ही तो सम्वन कर रहे हो बिदानसभा आप my government नहीं कहूँगे तो क्या कहूँगे कहते हैं मैं this government कहूँगा फिर सुप्रीम कोट जाना पड़ा कि जी my government तो बोलना पड़ेगा इनको तब जाके उन्होंने सुप्रीम कोट ने कहा कि you have to read it word by word you cannot change जैसे उत्तमन अडू में कर लिया था स्टालियन जी के पास जो उन्होंने लिखके दिया था वो और था गुवर्ना कुछ और बोल रहा था तो मतलब यह हैरानी की हाथ यह है कि जो राज्य भवन है स्टेटों में वो बीजेपी के ऑफिस बन गए और राज्य पाल जो है वो स्टार का पेजर बन गए बीजेपी के तो इस गुवर्नरी सिस्टम को उन्होंने मिस्यूज किया है हर जगह पे करते हैं आपके बिल रोक रखे हैं स्टेट के हमारे बिल रोक रखे हैं वहाँ पे स्टालिन साब का चिठी आई थी हमें कि हमें स्पोर्ट करो हमारे बिल रोक रखे हैं केरला में तंग कर रहे हैं म मतलब इन्होंने मन बना रखा है जैसा के अरविंजी ने कहा अगर एलेक्शन से नहीं जीते तो बाइलेक्शन से जीत जाते हैं कि मतलब बंदे तोड़ो और बाइलेक्शन करा लो और कलो तो यह बहुत फैडल स्ट्रुक्चर के लिए बहुत घातक है और देश बचाने की ल लेकिन ऐसी जादी के लिए आज उनकी आत्मा तरपती होगी कि ऐसी जादी के लिए तो उन्हें हमने कुर्बानी दी ती जो जिस तरीके से देश को जी चला रहे हैं तो हम यहां पर आए हैं और राज्यसवा में और जब से शक्तियां चीने हैं लोगों ने 2020 में फिर चुन चुन लिया आमादी पार्टी को तो मतलब लोग लाइन में खड़े हो के बोर डालते हैं डेमोक्रेसी है तो उसके और उसके बाद सुप्रीम कोड के फैसले को नहीं मान रहे हैं तो यह बहुत ही गलत मेसेज है जो है बैसे तो हम बिग्गेस्ट डेमोक्रेसी आफ दा वर् हम नहीं गए कारन क्या वहां क्या करना है फोटो किछ बाने जाते हैं मैंने तो चिट्टी में लिखके बेज़ दी मैंने गावरे पेशले